अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ छिल्ली दाल की khichdi. बल्लर के फली के जो सीज़न होता है, उस सीज़न में बल्लर और छिल्ली दाल के अलावा कुछ अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए मैंने इस मज़ेदार छिल्ली दाल की बिरयानी यानी khichdi को बनाकर तैयार किया है। तो चलिए बिस्मिल्लाह कहते हुए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लिया है एक बड़ा सा पतीला और इसी के अंदर शामिल करेंगे आधा कप जितना तेल। और इसी के अंदर शामिल करेंगे दो तेज़पत्ता, दो इंच दालचीनी, तीन लौंग और दो इलायची मैंने शामिल किया है। और तेल जैसे ही गर्म होता है हम इसके अंदर शामिल करेंगे दो मुट्ठी स्लाइस्ड ऑनियन, आधा केजी चावल और आधा केजी दाल मैंने लिया है। दोनों को इक्वल मेजरमेंट में ले लें। दो ग्लास चावल लें तो दो ग्लास दाल ले लें। और दो ग्लास चावल को भी हमने भीगने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पर हमारी ऑनियन जो है वो अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। अभी हम इसके अंदर शामिल करेंगे टमाटर। तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने चॉप करके लिया है और इसे भी थोड़ा सौते करेंगे। टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अभी टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे तीन चाय की चम्मच लहसुन और तीन चाय की चम्मच अदरक मैंने इसके अंदर शामिल किया है। क्योंकि हम बल्लर की दाल इसके अंदर शामिल कर रहे हैं तो दाल का भी मसाला लगता है, वरना khichdi या फिर आपकी जो छिली दाल की बिरयानी है वो फीकी हो जाएगी, खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो दोनों का बराबर मसाला इसके अंदर जाना है। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम इसके अंदर शामिल करेंगे दो चाय की चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर। अपने तीखेपन के हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चाय की चम्मच हल्दी और ढाई चम्मच यानी कि टू एंड हाफ टी स्पून जितना मैं धनिया पाउडर इसके अंदर शामिल कर रही हूँ और पाव चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला मैं घर का ही इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए थोड़ा डालती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। अगर बाहर का यानी कि बाज़ार का गरम मसाला आप शामिल कर रहे हों तो एक चम्मच इसके अंदर शामिल कर लें। अगर मसाले नीचे से पतीले को चिपकने लगें तो थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को अच्छे से भून सकते हैं आप। बिल्कुल थोड़ा सा पानी इसके अंदर शामिल कर लें। सभी मसाले अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी मैं इसके अंदर शामिल करूँगी हरा धनिया। एक मुट्ठी जितना हरा धनिया आप काट कर इसके अंदर शामिल कर लें और इसे भी अच्छे से सौते कर लें।
और अब आती है बारी इसके अंदर शामिल करने की छिली दाल। अब देख सकते हैं कि तेल कितनी अच्छी तरीके से निकल आ चुका है। और छिली दाल के इसके अंदर शामिल करके हम छिली दाल को भी मसालों के साथ थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। अभी इसके अंदर शामिल कर रही हूँ नमक हस्ब ज़ायका और सभी चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। इसे कम से कम आपको तीन से चार मिनट तक आपको भूनना है ताकि जो छिली दाल के अंदर जो कच्ची स्मेल आती है वो चली जाए। नीचे से चपकने लगे अगर मसाले तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से भून सकते हैं आप। छः से सात मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि मसाले बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और छिली दाल भी अच्छे से हमने भून लिया है। तो अभी हम इसके अंदर शामिल करेंगे पानी। पानी मैं इसके अंदर थोड़ा सा इस्तेमाल कर रही हूँ, एक गिलास जितना, ताकि दाल अच्छे से गल जाए। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर रखते हुए बिल्कुल पंद्रह मिनट के लिए दाल को अच्छे से गलाएँगे। ये पंद्रह मिनट के बाद आप देखिए दाल अच्छे से गल चुकी है। सेवेंटी एटी परसेंट गली हो तो काफ़ी है। अगर आपको पता नहीं चल रहा है तो इसे मुंह में डालकर खा सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि कितनी गली हुई है। हम तो अब आती है बारी इसके अंदर शामिल करने की दही। दही हमने हाफ़ कप जितना इसके अंदर शामिल किया है। पूरा बिरयानी का मसाला ही इसके अंदर शामिल कर रही हूँ और नींबू, आधे नींबू का रस हमने इसके अंदर शामिल किया है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फिर से ढककर एक फाइव मिनट्स के लिए पकाएंगे। जब तक ये गलती है हम हरी चटनी बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा नारियल, दो हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, दो बोट इमली के और थोड़ा सा नमक। और यहाँ पर देखिए मैंने ढेर सारा पुदीना लिया है और बिल्कुल थोड़ा सा हरा धनिया। इन सब चीज़ों को जार में शामिल करके हम इसकी चटनी बनाएंगे। तो पहले हम नारियल, लहसुन, मिर्ची और नमक को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से ग्राइंड कर लें तो इसके अंदर हम पुदीना और थोड़ा सा हरा धनिया डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हमारी पुदीने की चटनी बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसके अंदर स्लाइस ऑनियन भी शामिल कर सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है। तो ये हमारी चटनी बनकर तैयार है। और ये दूसरी तरफ हमारी छिली दाल अच्छे से गल चुकी है। अभी हम इसके अंदर शामिल करेंगे तीन गिलास पानी। गर्म पानी इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। दो गिलास चावल लिया है। दो गिलास चावल के लिए चार गिलास पानी लगता है, तो मैं चार गिलास नहीं तीन गिलास शामिल कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी छिली दाल की ग्रेवी में भी था तो इसलिए थोड़ा कम पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी डालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा khichdi सॉफ्ट बन जाएगी, खिली खिली नहीं बनेगी। यहाँ पर पानी पक रहा है तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे चावल। चावल को कम से कम आधे घंटे के लिए अच्छे से धोकर भीगने के लिए रख दें और इसी के ऊपर से हम शामिल करेंगे कटा हुआ पुदीना।
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इस वक्त नमक की क्वांटिटी को चेक कर सकते हैं, अगर ज़रूरत पड़े तो नमक शामिल कर लें। इसे ढककर हम पकाएंगे। ये देखिए, पाँच मिनट बाद थोड़ा सा पानी कम हो चुका है। ये देखिए, चावल भी मुझे सिक्सटी परसेंट तक गले हुए लग रहे हैं और दाल भी अच्छे से गली हुई है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको इस वक्त शामिल करना हो तो कलर शामिल कर सकते हैं, कोई भी आपका मनचाहा कलर शामिल कर लें। ये फिर से पाँच मिनट के बाद आपको बता रही हूँ, बिल्कुल पानी सूख चुका है khichdi में से। ये देखिए, अब ये दम के लिए तैयार है। अभी हम इसको अच्छे से सेट करेंगे और दम के लिए रख देंगे। इसे हम ढककर कम से कम सात से आठ मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर रखते हुए हम इसको दम दे देंगे। ये आठ मिनट के बाद आपको बता रही हूँ, हमारी khichdi दम होकर तैयार है खाने के लिए। ये देखिए, क्योंकि अभी मैंने चूल्हा ऑफ़ किया है, ये सॉफ्ट लग रही है, जब ठंडी हो जाएगी तब ये खिली खिली नज़र आएगी। इस रेसिपी को आप बॉइल्ड एग के साथ एंजॉय कर सकते हैं, अपने दोस्त अहबाब के साथ लंच के लिए, डिनर के लिए। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और पसंद आए तो मेरी रेसिपी अपने दोस्त अहबाब के साथ ज़रूर शेयर करें। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मुझे आगे बढ़ने में मदद करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।